जय श्री राम ट्रेडर्स, मैं एडवोकेट आयुष अग्रवाल, आप देख रहे हैं Smart Trading Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे चांदी की आने वाली दिनों की प्रेडिक्शन। 2 फरवरी तक चांदी किस डायरेक्शन में ट्रेड करती हुई दिखाई दे सकती है और बड़ी न्यूज पे भी चर्चा करेंगे, चांदी में क्या बड़ी न्यूज है और उसकी वजह से चांदी आप देखें बहुत ही साइडवेज कारोबार करती हुई नजर आई पिछले हफ्ते। आपने देखा चांदी xagusd जो इंटरनेशनल मार्केट में ट्रेड हो रही है या इंडियन मार्केट में ट्रेड हो रही है, दोनों पे डिस्कस करेंगे। बट इंटरनेशनल मार्केट की खास तौर से मैं बात करूं क्योंकि चलती उसी हिसाब से तेईस डॉलर के ऊपर नहीं ट्रेड कर पा रही, तेईस डॉलर के नीचे फिसलती हुई कहीं ना कहीं नजर आ रही है, जो अपने आप में डाउन ट्रेंड की निशानी है। अगर टिक जाती है तेईस डॉलर के ऊपर अगले हफ्ते तो थोड़ी बहुत राहत की सांस मुझे भी मिलेगी और आप लोगों को भी मिलेगी कि बाजार में थोड़ी बहुत रिकवरी आ रही है। अगर बाजार 200 डेज मूविंग एवरेज, 50 और 100 डेज मूविंग एवरेज को तोड़ के नीचे उतरता है तो एक बियरिश चांसेस होते हैं सिल्वर में। फिलहाल के लिए जो रेसिस्टेंस है वो तेईस डॉलर का है और तेईस पॉइंट पंद्रह सेंट्स का भी आप मान के चल सकते हो, एक रेंज है, ठीक है। बट बड़ी तेजी जो है तेईस पॉइंट पंद्रह के ऊपर आ सकती है अगर प्राइस एक्शन उस लेवल के ऊपर बनता है तो, ठीक है। वीकनेस की बात करें, वीकनेस सपोर्ट कहाँ है, बाईस पॉइंट पचास सेंट का, बाईस डॉलर का एक अच्छा सपोर्ट निकल के आता है। और सबसे बड़ा जो रीजन है वो है फेड। फेड मीटिंग का क्या आउटकम आता है आने वाले दिनों में, जो फेड की मीटिंग होनी है, ठीक है, क्या स्टेटमेंट आता है उसके बेसिस पे डिसाइड होगा बाजार किस डायरेक्शन में चलेगा। इस हफ्ते जो इनिशियल जॉबलेस क्लेम के आंकड़े आए वो थोड़े बढ़ के आए और उसके चलते आपने देखा गोल्ड सिल्वर में थोड़ी बहुत खरीदारी हमें देखने को मिली। बट खास तौर से बात ये रही जीडीपी नंबर्स भी यूएस के अच्छे आते हुए दिखाई दिए। अब जीडीपी नंबर्स अच्छे आने तो कहीं ना कहीं आप देखो मिले जुले आंकड़े आ रहे हैं, जीडीपी नंबर अच्छे आ गए, कोई आंकड़ा खराब आ गया, तो मिले जुले आंकड़े आ रहे हैं, बाजार इसलिए वहीं टिका हुआ है कहीं ना कहीं। तो फेड की नजर लेबर मार्केट पे भी है, हो सकता है वो फरवरी के आंकड़ों पे नजर बना के रखे कैसे आंकड़े आते हैं, या मार्च के आंकड़ों पे नजर बना के रखे और मई में जाके रेट कट करे, ठीक है। अब रेट कट करता है तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कम हो जाती है, ठीक है, अ, सिल्वर में, और जिसके चलते हो सकता है चीजें आपको थोड़ी सी जो है सस्ती होती दिखाई दे। तो मार्केट अब जो फोकस कर रहा है वो अपकमिंग फेड मीटिंग पे फोकस कर रहा है। चेयरमैन साहब क्या कहते हैं मिस्टर पॉल कि रेट कट मार्च में होगा या मई में जाके होगा, तो उस पर काफी ज्यादा निगाहें टिकी हुई है। यूएस बॉन्ड यील्ड थोड़ी सी बढ़ती हुई नजर आ रही है इस हफ्ते, ठीक है, बढ़ी भी है, और जिसका चलता आपने देखा कुछ सेलिंग प्रेशर दिखाई दिया।
मेटल क्लास पे, बिटकॉइन पे, स्टॉक मार्केट पे, बाकी एसेट क्लास पे भी। शॉर्ट टर्म की बात करूं, अगर प्राइसेस को फायदा होता ही होता है कहीं ना कहीं मार्केट कंडीशंस में, अगर इंटरेस्ट रेट घटते हैं, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होते हैं, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कम हो जाती है सिल्वर होल्ड करने की, और उम्मीद है वो रेट कट तो होगा ही, इस साल 3 बार रेट कट होगा, तो कहीं ना कहीं सिल्वर को सपोर्ट तो है, बट बहुत ज्यादा वीकनेस के चांसेस अभी नहीं है। अब बात कर लेते हैं हम टेक्निकल लेवल्स की, और उससे पहले अगर आप चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, प्रेस दी बेल आइकन, ताकि सभी अपडेट्स मार्केट की आपको तुरंत मिल सकें स्टॉक मार्केट के साथ साथ। जो लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं, आप हमारी website smart trading academy join कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, वहां पे जाके आप विजिट कर सकते हैं। लेकिन mcx silver पे चलते हैं, अब देखते हैं दोनों को चार्ट को चलो कंपैरिजन करके ही रख चलते हैं। मैंने यहाँ पे लगा रखा है 2 आवर्स का चार्ट, और 2 आवर्स के चार्ट पे क्या पिक्चर है, बाजार गिरा साफ है, ये भी गिरा बाजार। इधर क्या है, इधर मैंने लगा रखी है इंटरनेशनल मार्केट की सिल्वर 2 घंटे का चार्ट या mcx सिल्वर मार्च मंथ का कॉन्ट्रैक्ट लगा रखा है। अब यहाँ पे देखो गिरने के बाद ये ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर गया, ऊपर जाके फिर ये आ रहा है। अब कहीं ना कहीं रिवर्सल है, हायर लोस तो बना दिए, बट बाजार ये जो हाई लगा हुआ था ये सेम हाई है। अगर बाजार ये काट के नया हाई लगा दे तो हायर हाइस चालू हो जाएंगे, यानी कि अप ट्रेंड इसमें आना स्टार्ट हो जाएगा। और कहीं ना कहीं एक बात समझने की है, यहाँ पे ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर भी बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। ब्रेकआउट होगा तो भाग सकता है बाजार, इन लेवल्स पे आपको निगाह बना के रखनी है, ठीक है। 22.93 के ऊपर थोड़ी बहुत तेजी फिर संभव हो सकती है बाजार में। तो एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर मुझे फाइंड आउट हुआ तो सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। अब बात करें 15 मिनट्स के चार्ट की, 15 मिनट्स के चार्ट पे क्या हो रहा है। थोड़ा सा मैंने इस चार्ट को क्या करा है, जूम आउट कर लिया ताकि आपको बड़ी पिक्चर भी क्लियर हो। ऊपर की तरफ 73,100 रुपए का एक लेवल है, उसके नीचे 72,580 का एक लेवल निकल के आ रहा है लेवल। बड़ी तेजी बाजार में कहाँ है, आप देखो रिजेक्शन आई, डबल टॉप बना के बाजार गिर रहा है, क्लियर कट डाउन ट्रेंड। हालांकि अगर आप नीचे से देखें बाजार में ये साइडवेज मूवमेंट रही है, एक रेंज होती है बाजार की, ठीक है। इस रेंज को जब तक नहीं निकालेगा ना तो फंसा रहेगा इसमें, ठीक है। इस रेंज को निकालना चाहिए ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ। तो क्लियर कट बात करें हम 72,000 रुपए के ऊपर या फिर बहत्तर दो सौ पचास रुपए के ऊपर ज्यादा सेफ सस्टेन कर जाते हैं प्राइसेस, तो एक तेजी की संभावना, क्योंकि यहाँ डबल टॉप भी बना हुआ है और हायर टाइम फ्रेम पे अभी मैंने आपको इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बना के दिखाया, तो एक रैली संभव हो सकती है ऊपर की तरफ, जो बाजार को बहत्तर, बहत्तर पांच सौ अस्सी, तिहत्तर हजार और चौहत्तर हजार रुपए के दर्शन करा सकती है बाजार दोबारा।
ठीक है, क्योंकि बाजार को कहीं ना कहीं मिडिल ईस्ट में जो टेंशन चल रही है, जियोपॉलिटिकल टेंशन चल रही है, तनातनी चल रही है, उसका सपोर्ट भी गोल्ड प्राइसेस पे मिलता हुआ नजर आ रहा है। सिल्वर को भी खास तौर से मिलेगा, ठीक है। वीकनेस कहाँ है बाजार में? देखो वीकनेस के लिए आप इस तरीके से एक लेवल कुछ ना कुछ ड्रॉ करोगे तो आपको मिल जाएगा, बट फिर भी एक सपोर्ट की बात करूं तो एक अच्छा सपोर्ट मुझे ये नजर आता है जहां ये डबल बॉटम बना के बाजार उठा था, ठीक है, ये इस तरीके से उठा था यहाँ से, तो एक सपोर्ट, और खास तौर से यहाँ से डिमांड जोन भी अच्छा है, वी शेप रिकवरी बाजार ने यहाँ से दी है। सपोर्ट कहाँ है? यही सपोर्ट है सत्तर नौ सौ, सत्तर नौ सौ बाजार का एक बहुत बढ़िया सपोर्ट है। कभी भी बाजार इस लेवल के आसपास बुलिश प्राइस एक्शन मिल जाए तो एक ट्रेड बन सकता है। बाजार में वीकनेस कहाँ प्लान करें? लो के नीचे आप वीकनेस प्लान कर सकते हैं। अगर आपको बियरिश प्राइस एक्शन इस लेवल के नीचे मिल जाता है तो एक सेल साइड ट्रेड बन सकता है, बट कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन मेरी नहीं है। नीचे की तरफ कहाँ सपोर्ट है? सत्तर नौ सौ एक सपोर्ट नजर आता है, उसके बाद सत्तर चार सौ और उसके बाद सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज का एक अच्छा सपोर्ट और है बाजार में। तो क्लियर कट यहाँ पे मैंने लेवल्स आपको बताने की कोशिश करी है। फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ऊपर के लेवल्स और एक बार देख लेते हैं। तो एक ये लेवल मैंने आपको बता दिया बहत्तर पाँच सौ अस्सी, जिसे बहत्तर छह सौ यहाँ पर ड्रॉ हुआ हुआ है। उसके बाद चौहत्तर हजार और फिर एक पिछहत्तर हजार का एक सप्लाई जोन भी है लास्ट लेवल बाजार में पिछहत्तर हजार रुपए का। हालांकि बाजार अगर आप दो घंटे के चार्ट पे देखो तो एक डाउन ट्रेंड में है, अभी पूरी तरीके से अप ट्रेंड में नहीं आया मेरी समझ से। जब तक ये बहत्तर दो सौ, बहत्तर दो सौ के ऊपर नहीं निकलता या बहत्तर हजार के ऊपर रुपए के ऊपर भी प्रॉपर तरीके से अगर टिक जाए ना, अगर दो घंटे के चार्ट पे ग्रीन कैंडल बना के, तो एक अप ट्रेंड आता हुआ आपको दिखाई दे सकता है वहां पे। अब चलते हैं जल्दी से xagusd की तरफ। xagusd का चार्ट आप देखें, एक बिल्डअप होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है बाजार में। बाजार ने नीचे से रैली पकड़ी, पकड़ने के बाद बाजार इसी रेंज में फंसता हुआ नजर आ रहा है और ये छत तो कभी ना कभी तोड़ेगा, ये वाली जब तोड़ेगा एक बड़ा ब्रेकआउट आपको नजर आएगा, इसके ऊपर बुलिश प्राइस एक्शन बनता है तो एक ट्रेड बन जाएगा आराम से। कहां तक का, इस ये जो ये जो फॉल आया ना बाजार में तेईस पॉइंट बीस तक का, तेईस पॉइंट बीस के ऊपर सस्टेन करता है, फिर एक नई तेजी बाजार में संभव हो सकती है, जो बाजार को तेईस पॉइंट पिचासी और चौबीस पॉइंट पच्चीस तक ले जा सकती है। तो नेक्स्ट लेवल फिर बाजार के ये निकल के आएंगे, ठीक है। तो बट इसके ऊपर नजर बना के रखनी है, तेईस पॉइंट बीस के ऊपर बाजार टिक रहा है या नहीं टिक रहा। नहीं टिक रहा तो यहाँ से यू टर्न भी ले सकता, तो उस हिसाब से आप ट्रेड प्लान कर सकते कर सकते हैं mcx में। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको सही से प्राइस एक्शन आना चाहिए। प्राइस एक्शन जिन्हें आता है वो प्राइस एक्शन मास्टरी भी कर सकते हैं, हमसे सीख सकते हैं प्राइस एक्शन मास्टरी, या फिर आप अपनी भी स्टडी कर सकते हैं। और साथ में सीखें आप डेटा एनालिसिस, क्योंकि डेटा एनालिसिस इंपॉर्टेंट है। किस टाइप के आंकड़े आ रहे हैं, किस टाइप का न्यूज़ है, डॉलर इंडेक्स का क्या एनालिसिस है, कैनेडियन डॉलर का क्या एनालिसिस है, उसका क्या इंपैक्ट किस कमोडिटी पे होगा, बहुत सारी चीजें समझने की है।
ऐसे ही ट्रेड करते रहोगे तो पैसा उड़ता रहेगा, साफ हो जाएगा सारा कैपिटल आपका। तो सीख के समझ के ट्रेड करें, मेरी आपको पर्सनली यही एडवाइस है। तो यहाँ पे एक बिल्डअप हो रखा है बाजार में, ठीक है, तो ब्रेकआउट होगा तो एक थोड़ी बहुत रैली यहाँ से पकड़ेगा तेईस पॉइंट बीस, तेईस पॉइंट पच्चीस तक बाजार आराम से। वीकनेस की बात करूं, वीकनेस कहाँ बाजार में आ सकती है। देखो ये जो बिल्डअप हुआ है ना बाजार में, दोबारा बाजार इस लेवल के नीचे उतरता है, बाईस पॉइंट अड़सठ के नीचे अगर चलता है तो एक वीकनेस की संभावना बाजार में हो सकती है, जो बाजार को नए लेवल नीचे की तरफ दिखा सकती है। बाईस डॉलर, बाईस पॉइंट पचास, उसके नीचे बाईस डॉलर, और इसके भी नीचे टूटता है तो फिर बाजार में बड़ा खतरा संभव है, जो बाजार को तोड़ के नीचे ले आएगा इक्कीस डॉलर की तरफ, ठीक है। तो ये चीजें आपको समझनी है कहाँ खतरा है बाजार में, तो उन लेवल्स पे निगाह बना के रखनी है। अपनी पोजीशन कोई भी नेकेड फ्यूचर कैरी ना करें बाजार में, कैरी कर रहे हैं तो हैच करके प्रॉपर तभी कैरी करें, अदरवाइज इंटरडे आप काम करें। आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, और कोई डाउट क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.